बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Interest Rate के टॉपिक के अंदर हमारे जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स है वो हमने कंप्लीट कर लिए। क्योंकि मॉनेटरी थ्योरी के अंदर हम इस Interest Rate के टॉपिक को डिस्कस कर रहे हैं, तो पहले तो ज़रूरी था कि मैं Interest Rate से रेलेवेंट कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर कर दूं। अब जब हम रियल Interest Rate और नॉमिनल Interest Rate में फ़र्क कर सकते हैं, अब जबकि हम डिफरेंट क्रेडिट मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स को समझ सकते हैं, यील्ड टू मैच्योरिटी का कॉन्सेप्ट हमें है, प्रेजेंट वैल्यू हम निकाल सकते हैं, after tax real interest rate क्या होता है ये हमें पता चल चुका है। तो अब हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक की तरफ चलते हैं जो कि एक्चुअली मॉनेटरी थ्योरी का टॉपिक है, और वो है Interest Rate डिटर्मिनेशन, कि मार्केट में जो Interest Rate होता है किसी बॉन्ड के ऊपर वो डिटर्मिन कैसे होता है। मॉनेटरी पॉलिसी में हम जाके पढ़ेंगे कि central bank interest rate change करता है, तो याद रखें सेंट्रल बैंक तो अपना पॉलिसी रेट चेंज करता है, मार्केट में Interest Rate एक तो नहीं है। चार किस्म के तो डेट इंस्ट्रूमेंट्स हमने दो तीन लेक्चर पहले डिस्कस किए, चार तरह के डेट इंस्ट्रूमेंट, हर इंस्ट्रूमेंट का अपना Interest Rate होता है, अपना यील्ड टू मैच्योरिटी होता है। फिर अगर उसी में आप चले जाएं, मैच्योरिटी टाइम डिफरेंट करने लग जाएं कि है तो सिंपल लोन लेकिन मैच्योरिटी वन ईयर है, है तो सिंपल लोन लेकिन मैच्योरिटी फाइव ईयर है, तो मैच्योरिटी टाइम बदलने से भी Interest Rate. तो किस कितनी किस्म के बॉन्ड्स होते हैं मार्केट में, हर बॉन्ड का Interest Rate कैसे डिटरमिन होता है, हर बॉन्ड का जो इंटरेस्ट है वो सेंट्रल बैंक नहीं पॉलिसी मॉनेटरी पॉलिसी में डिसाइड करता, वो तो सिर्फ पॉलिसी रेट डिसाइड करता है। इसीलिए ज़रूरी है कि हम ये पढ़ें कि Interest Rate डिटर्मिनेशन कैसे होती है मार्केट के अंदर। अब चूंकि उसके अंदर डिफरेंट अप्रोचेज हैं, तो हमें उन अप्रोचेज में से जिसकी तरफ जाना है उसमें आपको एक बात पहले अप्रोच से भी पहले ये क्लियर कर लेनी चाहिए कि हम Interest Rate डिटर्मिनेशन पढ़ना ही क्यों चाहते हैं। इसलिए कि Interest Rate में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन होती रहती है। पाकिस्तान के अंदर जब कोविड का टाइम था तो सेवन परसेंट के करीब पॉलिसी रेट था, जो कि हम पॉलिसी रेट क्या होता है ये मॉनेटरी पॉलिसी के टॉपिक में पढ़ेंगे, तो उसी के आसपास बाकी Interest रेट्स थे। लेकिन आज पॉलिसी रेट जो है वो इक्कीस परसेंट है, और इक्कीस परसेंट का मतलब है कि बाकी बॉन्ड्स के रेट इससे भी थोड़े ऊपर होंगे। तो इसका मतलब यह है कि कितना ज़्यादा फ्लक्चुएशन हुई है इन दो सालों के अंदर, कि कब पहले क्या था रेट और अब क्या, या दो तीन सालों के अंदर कि अब रेट क्या हो चुका है, और बीच में कई दफ़ा रेट ऊपर नीचे होता रहता है। इसका मतलब है कि Interest Rate फ्लक्चुएट करता है। तो हम ये देखना चाहते हैं कि Interest Rate कौन डिटरमिन करता है, कैसे डिटरमिन होता है, क्योंकि वहीं से हमें पता चलेगा कि Interest Rate फ्लक्चुएट क्यों करता है। तो मॉनेटरी थ्योरी इसका आंसर करती है, और हम Interest Rate डिटर्मिनेशन की थ्योरी दो तरह से पढ़ेंगे, बॉन्ड्स मार्केट से और मनी मार्केट।
और बॉन्ड्स मार्केट में चूंकि बॉन्ड एक एसेट है, मनी भी एक एसेट है, तो आपको पता होना चाहिए कि एसेट की बात जब भी आएगी और एसेट्स की डिमांड और सप्लाई की बात आएगी तो एसेट की डिमांड हमेशा पोर्टफोलियो चॉइस थ्योरी से आती है। चूंकि पोर्टफोलियो चॉइस थ्योरी हम पहले से डिस्कस कर चुके हैं लेक्चर में, यानी कि अभी नहीं, पहले काफ़ी लेक्चर पहले हम डिस्कस कर चुके हैं मनी डिमांड के टॉपिक के अंदर कि पोर्टफोलियो चॉइस थ्योरी क्या होती है। तो अब हम उसको सिर्फ यहाँ अप्लाई करेंगे, हम मुकम्मल दोबारा पोर्टफोलियो चॉइस थ्योरी नहीं डिस्कस करेंगे। तो पोर्टफोलियो चॉइस से हम डायरेक्टली इस पे चले जाते हैं कि डिमांड फॉर एन एसेट क्या होती है और उसके डिटर्मिनेंट्स क्या होते हैं। तो सीधी सी बात है, हमने पहले ये पढ़ा है पोर्टफोलियो चॉइस के अंदर कि जब वेल्थ इंक्रीज हो जाए तो चूंकि वेल्थ से आप ज़्यादातर एसेट्स इंक्रीज कर सकते हैं, तो किसी भी एसेट की डिमांड इंक्रीज हो सकती है वेल्थ के इंक्रीज होने से। दूसरा उसका डिटर्मिनेंट होता है एक्सपेक्टेड रिटर्न। तो जब एक एसेट का एक्सपेक्टेड रिटर्न इंक्रीज हो जाए रिलेटिव टू अदर एसेट्स, ये याद रखना है, यहां हर बात रिलेटिव सेंस में होती है, तो अदर एसेट्स के रेट ऑफ रिटर्न इतने नहीं इंक्रीज हुए जितने इस एसेट ए के हुए हैं। एसेट ए कोई भी एक एसेट है, तो क्या होगा, आप इसकी डिमांड ज्यादा कर देंगे बाकियों के मुकाबले में। अगर इस एसेट का रिस्क बढ़ गया है बाकी एसेट्स के मुकाबले में, तो फिर आप बाकी एसेट्स की डिमांड बढ़ा देंगे, इस एसेट की डिमांड कम कर देंगे। और अगर इस एसेट की लिक्विडिटी बढ़ गई है, यानी कि ये जल्दी बिक जाता है मार्केट में, जब आप बेचना चाहें मनी में कन्वर्ट हो जाता है, जब आप करना चाहें, तो इस एसेट की डिमांड बढ़ जाएगी। अब ये जो बार बार मैं कह रहा हूं इस एसेट की, ये कौन सा एसेट है, जिस भी एसेट में आप इन्वेस्टमेंट करने लगे, कोई भी एक पर्टिकुलर एसेट ले लें, अगर उसकी लिक्विडिटी ज़्यादा है, अगर उसका रिस्क कम है, अगर उसका एक्सपेक्टेड रिटर्न हाई है, तो आप इस एसेट में ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे। जब वेल्थ ज़्यादा होगी तो आप तकरीबन हर तरह के एसेट्स में ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे। अब हम ये बात ज़हन में रखते हुए जो किसी भी एसेट का और किसी भी एसेट के मतलब अब हम उसको अप्लाई करने लगे, पहले मैं कह रहा था किसी भी एसेट, अब उस किसी भी एसेट को मैं बदल के बॉन्ड करने लगा हूं। यानी कि एसेट्स तो बहुत तरह के होते हैं, चूंकि हमने बॉन्ड और मनी मार्केट को डिस्कस करना है, पहले बॉन्ड मार्केट करेंगे फिर मनी मार्केट, दोनों से Interest Rate को डिटरमिन करेंगे। तो अब मैं बॉन्ड के ऊपर आ जाता हूं। पहले ब्रॉडर थ्योरी थी हर एसेट के लिए, अब थ्योरी स्पेसिफिक हो गई है बॉन्ड के लिए। और बॉन्ड में फर्दर हम असम्पशन ले लेते हैं कि bond one year discount bond है, और वन ईयर डिस्काउंट बॉन्ड का मतलब है कि सारा कुछ एंड पे मिलेगा, बीच में कोई कूपन पेमेंट नहीं है, और फेस वैल्यू के मुकाबले में परचेज प्राइस डिस्काउंटेड है। यहां पे आप ये जहन में रखें चूंकि वन ईयर है और डिस्काउंट बॉन्ड है, तो यहां yield to maturity, interest rate और एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न ये सब इक्वल होंगे, इनमें कोई फर्क नहीं होगा। कई तरह के इंस्ट्रूमेंट्स में इनमें फर्क हो सकता है, specially expected rate of return में।
तो अब अगर हम इसका Demand Curve डिराइव करना चाहें तो कैसे करेंगे? चूंकि इसका Interest Rate आई और आर ई एक्सपेक्टेड रिटर्न दोनों इक्वल हैं, तो दोनों किसकी इक्वल हैं? ये है future value minus purchase value यानी कि price of bond divided by P which is also purchase price of bond. तो यहां से चूंकि निकलेगा तो यहां से बड़ा क्लियरली ये फार्मूला आपको वही बात बता रहा है जो हम कई दफा कई लेक्चर्स में डिस्कस कर चुके हैं कि Interest Rate और प्राइस ऑफ बॉन्ड ये इन्वर्सली रिलेटेड होते हैं। यहां से भी आपको नजर आ रहा है कि प्राइस डिनोमिनेटर में है या न्यूमरेटर में है तो नेगेटिव साइन के साथ है Interest Rate के सामने, तो इसका मतलब है Interest Rate बढ़ेगा तो प्राइस कम होगी, Interest Rate कम होगा तो प्राइस इंक्रीज हो जाएगी। अब जो पोर्टफोलियो थ्योरी है वो हमें फाइनली क्या सजेस्ट करती है कि अगर बॉन्ड के ऊपर एक्सपेक्टेड रिटर्न हाई हो तो उससे क्या होगा, उसकी डिमांड इंक्रीज हो जाती है। अब चूंकि है तो ये हर एसेट के लिए, लेकिन हम स्पेसिफिकली अब बॉन्ड को लेंगे तो इसका मतलब है बॉन्ड का एक्सपेक्टेड रिटर्न हाई हो जाए तो उसकी डिमांड इंक्रीज हो जाती है। और याद रखना कि एक्सपेक्टेड रिटर्न में इंटरेस्ट पेमेंट्स भी शामिल हैं और साथ ही साथ बॉन्ड की प्राइस का चेंज भी शामिल है। तो अगर इस चीज़ को हम एक बात तो आप क्लियर रखें कि जब किसी चीज़ की प्राइस बढ़ती है, प्राइस बढ़ती है तो उसकी डिमांड कम हो जाती है। लेकिन यहां बॉन्ड की प्राइस है और बॉन्ड की प्राइस बढ़ने का मतलब यह है कि Interest Rate का कम होना। इसका मतलब है हम यहां पे यह भी कह सकते हैं कि अगर Interest Rate कम हो जाए बॉन्ड की प्राइस बढ़ जाती है और बॉन्ड की डिमांड कम हो जाती है। और अगर Interest Rate बढ़ जाए तो बॉन्ड की प्राइस कम हो जाती है और बॉन्ड की डिमांड बढ़ जाती है। इसलिए इस डायग्राम में आप गौर करें कि जो आपको स्क्रीन पे शो हो रही है उसमें ये गौर करें कि जो लेफ्ट एक्सिस है उसके ऊपर प्राइस ऑफ बॉन्ड है और जो राइट एक्सिस है वहां Interest Rate है। ज्यादातर डायग्राम्स में हम राइट एक्सिस नहीं लेते, यहां हमने लिया है। और दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने याद रखना है, चूंकि ये डायग्राम बार बार यूज होगी, कि उसमें Interest Rate के साथ एरो नीचे की तरफ जा रहा है। इसका मतलब है इस डायग्राम के अंदर Interest Rate की वैल्यू नीचे जाएगी तो उसको हम पढ़ेंगे कि Interest Rate बढ़ रहा है। ये याद रखें, डाउनवर्ड एरो का मतलब हमेशा ये नहीं होता कि Interest Rate कम हो रहा है, ये हमारी मर्जी होती है कि हम इसको स्केल किस साइड पे शिफ्ट करें। तो हमने ये डायग्राम ऐसे बनाई है कि लेफ्ट एक्सिस में ऊपर जाएं तो प्राइस बढ़ रही है, लेकिन ऊपर जाने से Interest Rate कम हो रहा है क्योंकि उसकी डायरेक्शन अपोजिट है, और बीच में ये negatively slope demand curve. Thank you.